चाणक्य समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा विषय है वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020। तो चलिए देखते हैं इस सूचकांक में क्या क्या कहा गया है। यह सूचकांक जर्मन वॉच द्वारा जारी किया गया है। इस सूचकांक में भारत को वैश्विक स्तर पर सबसे अधिक प्रभावित देशों में 7वें स्थान पर रखा गया है और इसके आंकड़े 2019 के लिए गए हैं। आइए देखते हैं सूचकांक में विश्व की स्थिति क्या है। सूचकांक में तूफान, सूखे, हीट वेव और बाढ़ को सूचित किया गया है, अर्थात इसको आधार बनाया गया है। इसी आधार पर 2019-20 के डाटा का इस्तेमाल करके इस सूचकांक को जारी किया गया है। इस सूचकांक में मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, बहामास 2019 में सबसे अधिक मौसम और जलवायु की चुनौतियों का सामना करने वाले देश हैं और ये सारे स्थान बदतर गर्म स्थानों में शामिल हैं। तूफान डोरियन ने बहामास को सबसे अधिक नुकसान भी पहुंचाया है। मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे और मलावी चक्रवात इडाई के एकल चरम मौसम की घटनाओं से प्रभावित दिखे और दुनिया भर में 11.8 मिलियन लोग तीव्र मानसून से प्रभावित थे, जिसकी आर्थिक क्षति लगभग 10 बिलियन डॉलर थी। सूचकांक में जापान, अफगानिस्तान और मलावी को भी शामिल किया गया है। 2000 से 2019 में प्यूर्टो रिको, म्यांमार और हेती जलवायु परिवर्तन के कारण सबसे गर्म राज्य बन गए हैं। आइए अब देखते हैं सूचकांक में भारत की स्थिति क्या रही। रिपोर्ट के अनुसार 2000 से 2019 के बीच लगभग 4,75,000 लोग भारत में 11,000 से अधिक जलवायु परिवर्तन की घटनाओं के कारण प्रभावित रहे। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में वर्ष 2019 में मानसून सामान्य से एक महीने ज्यादा तक रहा। जून से सितंबर 2019 की अवधि में लंबी अवधि का औसत 110% था। भारी बारिश के कारण भारत में भयंकर बाढ़ें आई, जिसके कारण 14 राज्यों में लगभग 1800 लोग भी मारे गए और बाढ़ से 8 मिलियन लोगों को विस्थापित होना पड़ा। भारत में 8 उष्णकटिबंधीय चक्रवात इस समय में आए, जिसमें से 6 चक्रवात बहुत ही गंभीर स्थिति के माने गए। चक्रवात फैनी, जो कि अत्यधिक गंभीर श्रेणी में आता है, इससे 28 मिलियन लोग प्रभावित हुए और अकेले भारत और बांग्लादेश में इससे 90 लोगों की मौत भी हुई। 2000 से 2014 के बीच में पर्यावरण के चरम मौसम की स्थिति के कारण लगभग 56 मिलियन अमेरिकी डॉलर की क्रय शक्ति क्षमता का नुकसान भी हुआ।
भारत को कई इकोलॉजी जैसे ग्लेशियर, ऊंचे पहाड़, लंबी तटीय रेखा और साथ ही सेमी एरिड रीजन का लाभ प्राप्त है और इसी कारण से भारत जलवायु परिवर्तन के केंद्र में रहता है। global warming के कारण चक्रवातों में भी तेजी आई, ग्लेशियर तेजी से पिघले और गर्म हवाएं भी बहुत ही बढ़ गई। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि भारत की अधिकांश आबादी कृषि पर निर्भर है और पर्यावरण पर किसी भी तरह का प्रभाव सीधा कृषि पर पड़ता है। इस साल जो अधिकांश बाढ़ें आई उससे ना केवल जान माल के नुकसान हुई, कृषि को भी इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। इस साल भारत में मानसून की परिवर्तनशीलता के कारण भारत के कई शहर भी डूब गए। चलिए अब देखते हैं global climate risk इंडेक्स को। यह इंडेक्स जर्मन वॉच द्वारा सालाना प्रकाशित किया जाता है। यह सूचकांक देश और अर्थव्यवस्था पर चरम जलवायु की घटनाओं के प्रभाव का विश्लेषण करता है और इसका विश्लेषण मौसम संबंधी नुकसान की घटनाओं से कोई भी देश कैसे प्रभावित हुआ उस पर निर्भर करता है। जर्मन वॉच के बारे में अगर बात करें तो यह एक गैर लाभकारी गैर सरकारी संगठन है जो 1991 में स्थापित हुआ था। यह एनजीओ जर्मनी के बॉन में स्थित है और यह व्यापार और पर्यावरण पर सार्वजनिक नीति को प्रभावित करने के उद्देश्य से स्थापित किया गया है। चलिए अब देखते हैं आज का प्रश्न। आज का प्रश्न है, global climate risk इंडेक्स से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन 1, यह इंडेक्स जर्मन वॉच द्वारा सालाना प्रकाशित किया जाता है। कथन 2, यह सूचकांक देश और अर्थव्यवस्था पर चरम जलवायु घटनाओं के प्रभाव का विश्लेषण करता है। उपरोक्त में से सत्य कथन है। विकल्प ए केवल 1, विकल्प बी केवल 2, विकल्प सी 1 और 2 दोनों, विकल्प डी ना 1 ना ही 2। आप अपने उत्तर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। आपके जवाब का इंतजार रहेगा। पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब है सी ऑक्सफोर्ड। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.